हेलो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो में सो इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कि मिर्ची का अचार कैसे तैयार किया जाता है एक किलो मिर्ची है हमारे पास और यह कुछ मसाले हैं जो हम इसमें इस्तिमाल करने वाले हैं तो चलें अचार बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले मिर्ची को अच्छी तरह से दो लें फिर दो मिनिट इसको सूपने के लिए रखी अब हम मिर्ची में इस तरीके से कड़ डालेंगे ताकि बाद में हम इसमें मिसाला भर सके मिसालों की कुएंटिटी कुछ इस तरह है एक चमच राई, एक चमच मेथी दाना, एक चमच कलाउंजी एक चमच अजवैन, एक चमच सौफ, आदा चमच काली मेरिस इन सब को इस तरीके से दर्द्रा कर लेना है अब हम आदा कप सर्सों का तेल कड़ाई में डालेंगे और तेल थोड़ा गर्म होने पर सारा मसाला इसमें डाल देंगे अब इसमें तीन चमच नमक डालना है एक चमच हल्दी और एक चमच लाल मिर्ची सब मिक्स करने के बाद गैस को बंद कर दें मसाला ठंडा होने के बाद सब निच्चों में भर लेना है झाला है झाल झाल अब फिर से इनको कड़ाई में डालके दो मिनिट के लिए फ्राई कर लिए ठंडा होने के बाद ये आदा कप सिरकाईस में डाल देना है इसको आप किसी भी डब्य में डालके रख सकते हो सो मिर्ची का अचाहर रेड़ी है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद झालके अचाहर रेड़ी है